लेखा सास्तर कक्सावारा अध्यापांच कम्पनी लेखे अंसों रिणों पत्रों का निर्गवन बी नमस्कार मित्रों में रामावदार बटू का आपकर स्वागत करता हूँ मैं एक श्वयपाठी विद्यारती हूँ मैं इस परकार पढ़ता हूँ कि मुझे सत्र परतिसा से अधीक याद हो जाता है परशन एक कम्पनी अधिनियम 2013 की अनुसुची थर्ड के अनुसार परतेगवर्ग की पूंजी को किन रूपों में दर्साना आवश्यक है उत्तर आधिक्तम पूंजी दो निर्गमीत पूंजी और तीन पार्थित पूंजी की रूप में दर्साना आवश्यक है पर्शन दो आधिकर्थ पूंजी किसे कहते हैं उत्तर कम्पनी अधिनियम 2013 की दारा 28 के अनुशार अधिकर्थ पूंजी या पंजीकर्थ पूंजी से आसा है उस पूंजी से है जो कम्पनी के पारशद सीमा नियम दूरा अधिकर्थ पूंजी की अधिकतम राशी हो कंपनी के पारसद सीमा नियम में पूंजी की अधिक्तम राशी व्यक्त की जाती है उसे अधिकर्थ पूंजी कहते हैं इस पूंजी में दोनों परकार के अंसों समता अंस तता पुर्वादिकार अंस को पर्थक पर्थक दरसाया जाता है परस्न तीन पूंजी किसे कहते हैं कुत्तर कंपनी अधिनियम की धारा 2013 की धारा दो पच्चास के अनुसार निर्गमित पूंजी से आसे ऐसी पूंजी से है जिसे कमपनी द्वारा समय समय पर अभिदान के लिए निर्गमित किया जाता है इस परकार निर्गमित पूंजी अधिगर्थ पूंजी का ही एक भाग है जिसे कमपनी द्वारा अभिदान के लिए नर्गमित किया गया हो कम्पनी द्वारा जनता को नगद धनिया किसी अन्य परतिफल के बदले निर्गिमित किये गए अंसों के अंकित मुले को निर्गिमित पुंजी कहते हैं पर्षन चार पार्थित पुंजी किसे कहते हैं उत्तर कम्पनी अदिनियम 2013 की धारा दो च्छिन सी के अनुसार पार्थित पुंजी से आचा है पुंजी के उस भाग से है जो समय समय पर कम्पनी के सदस्चों दुआरा पार्थित की गई हो इस परकार पार्थित पुंजी या अविदत पूंजी निर्गमित पूंजी का एक भाग है जिसके लिए अविदान किया जा चुका है पर्शन पांच मांगी गई पूंजी किसे कहते हैं उत्तर कमपनी अदिनियम 2013-12-51 के अनुसार मांगी गई पूंजी से आसे पूंजी की उस भाग से है जिसे भुगतान है तू मांगा जा चुका हो इस परकार पार्थित पूंजी का ये भाग जिसे कमपनी द्वारा अंच धायों से मांगा जा चुका है पर्शन छे पर्दत पूंजी किसे कहते हैं उत्तर कमपनी अदिनियम 2013-12-64 के अनुसार पर्दत अंच पूंजी से आ से जमा की गए उन धनराशियों के योग के समतुले से है जो निर्गमित किये गए अंचों पर पर्दत रूप से प्राप्त हो गई हो तथा इसमें कमपनी के अंचों के संदर्म में पर्दत रूप में जमा की गई राशी सामिल है लेकिन इसमें एसे अंसों के सम्मंद में प्राप्त अन्य रासी जिसे किसी भी नाम से जाना जाता होगो सामिल नहीं किया जाएगा पर्शन साथ बकाया मांग किसे कहते हैं उत्तर अंस पुन्जी ये सम्मंद में कमपनी द्वारा गई वहरासी जिसका अंस दारी ने भुगतान नहीं किया जाया है बकाया मांग कहलाती है पर्शन आठ लेखंगन कीमपनी में बकाया मांग को किस परकार लिखा जायेगा उत्तर बकाया मांग को अंस पुन्जी शिर्शक में मांगी गई पुन्जी से गटा कर लिखा जाता है पर्शन नो क्या बकाया मांग राशी पर कमपनी द्वारा व्याज वसूल किया जा सकता है यदि हाँ तो कितना हाँ कमपनी द्वारा साड़नी एफ के अनुसार दस परतिसत वार्शिक दर से व्याज वसूल किया जा सकता है पर्शन दस अग्रिम मांग राशी क्या है उत्तर एक कम्पनी को यदि उसके अंतर नियमों में वर्णित हो नय मांगी गई मांग राशी के समझ में प्राप्त राशी को स्विकार कर सकती है जो अग्रिम मांग कहलाती है पर्शन ग्यारा चिथे में अग्रिम मांग राशी को किस सिर्षक से दर साया जाएगा उत्तर चिथे में इसे चालुदाईत्य शिर्षक के उपसिर्षक अन्य चालुदाईत्यों के अंतरगर दर साया जाता है पर्शन बारा क्या अग्रिमांग की राशी पर कंपनी ब्याज दे सकती है यदि हाँ तो कितना हाँ साड़नी एफ के अनुशार अग्रिमांग की राशी पर कंपनी बारा परतिसत वार्शी दर्शी ब्याज दे सकती है प्रशन तेरा एक कमपनी अंसों का निर्गमन क्यों करती है उत्तर एक रोकड नगद राश्ची के अतिरिक्त किसी अन्य परतिफल के लिए या दो रोकड के लिए कर सकती है पर्सन चोदा रोकड के आलावा किसी अन्य परतिफल के लिए अन्य परतिफल के लिए अन्य परतिफल के बदले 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 अन्य उत्तर जब एक कमपनी तो अंसों के निर्ग्मन की राशी चेक ड्राफ या अन्य रूप से प्राप्त होती है तो ये रोकड के लिए अंसों का निर्ग्मन कहलाता है पर्शन सोला अंसों के निर्ग्मन पर राशी का भुगतान कितने प्रकार से हो सकता है उत्तर दो प्रकार स एक आये दन पर एक मुस्त और दो संपूर राशी किस्तों में पर्शन सत्रा आये दन पर एक मुस्त देई राशी क्या है उत्तर जब अंसों के निर्गमन पर समस्त राशी आये दन पत्र के साथ देई हो एक मुस्त देई राशी कहलाती है प्रशन अठारा संपूर राशी किस यथा आवेदन आमंटन तथा एक या अधिक मांगों पर देः हो तब किस्तों में देःराश ही कहलाती है प्रेश्न गुन्दीश सारवजनी कमपनी किम दो में से एक परकार के अंसों का निर्गमन कर सकती है उत्तर ए सम्मुले पर अंसों का निर्गमन या प्रेमियम परव्याजी पर अंसों का निर्गमन कर सकती है प्रेश्न बीश सम्मुले पर निर्गमन क्या है उत्तर जब अंसों को उनके अंकित मुले पर ही निर्गमित किया जाता है तो इसे सम्मुल्ले पर निर्गमन कहते हैं जैसे एक souvent द्वारा दस वाले किसी अंस का निर्गमन रुपई 10 परती अंस करना प्रश्ण 21 प्रीमियम परव्याजी पर निर्गमन क्या है उत्तर जब अंसों को उनके अंकित मुले से अधिक मुले पर निर्गमित किया जाता है तो ये अंसों का प्रीमियम पर या परव्याजी पर निर्गमन कहलाता है जैसे एक कमपनी द्वारा रुपी 10 वाले अंसों का निर्गमन रुबय पंदरा परति अंस की धरफर करना प्रस्ण बाईस क्या कंपनी अपने अंसों का निर्गमन बट्टे पर कर सकती है यदि हां तो क्यों और नहीं तो क्यों नहीं उत्तर पुर्मे में कंपनियां अपने अंसों का निर्गमन बट्टे पर भी कर सकती थी लेकिन कमपनी अधिनियम 2013 की दारा तरेपन के अनुसार कोई भी कमपनी अपने अंसों का निर्गमन बट्टे पर नहीं कर सकती है धारा चोवन के अनुसार स्वेट समता अंस बट्टे पर निर्गमित किये जा सकते हैं प्रस्ण 23 बट्टा किसे कहते हैं ये कितने परकार का होता है उत्तर सामानेत है किसी उत्पाद पर निर्माता द्वारा छूट या कटोती जो अंकित मुले से कम करके दी जाती है उसे बट्टा कहते हैं ये दो परकार का होता है एक व्यापारी बट्टा वे दो नगत बट्टा प्रस्ण 24 व्यापारी बट्टा किसे कहते हैं उत्तर जब निर्माता अपने गरायक को अंकित मुले अथ्वा विक्रे मुले पर एक निश्चित दर्शे कटोती देता है तो उस छूट या कटोती को व्यापारी बट्टा कहते हैं प्रस्ण 25 नगद बट्टा किसे कहते हैं उत्तर गरायक को तुरंत अथ्वा एक निश्चित अवदी के अंदर नगद बुगतान करने के उद्देशे से जो छूट दी जाती है उसे नगद बट्टा या रोकड़ बट्टा कहते हैं प्रस्ण 26 क्या बट्टे का लेखा पुष्टकों में किया जाता है उत्तर हाँ नगद बट्टा का लेखा पुष्टकों में अवश्य किया जाता है बट्टा दिये जाने पर बट्टा खाता डेविट किया जाता है और बट्टा प्राप्त होने पर बट्टा खाता क्रेडि किया जाता है प्रस्न 27 स्वीट सम्ता अंस किशे कहते हैं उत्तर स्वीट सम्ता किक्र databases ऑपनी किया किषी का रियायती मुले पर आमडित किये गए हो पर्षन 28 अंस निर्गमन की परिक्रिया क्या है उत्तर एक सारोजनी कमपनी द्वारा अंसों के निर्गमन है तू कमपनी अधिनियम 2013 दधा भारतिय पर्थिबूतियें विनिमे बोर द्वारा इस समन्ध में जारी दिशा निर्देशों का पालन करना पड़ता है पर्षन 29 कमपनी अधिनियम 2013 और भारतिय पर्थिबूतियें विनिमे बोर के दिशा निर्देशों की अनुशार अंसों के निर्गमन की परिक्रिया के मैत्वे पूण बिंदु क्या है उत्तर एक प्राइवीवरन निर्गमन दो अंसों के लिए आवेदन तीन अंसों को आमब क्या है उत्तर कमपनी अधिनियम 2013 की धारा दो सत्तर के अनुशार पर विवरन एक लिखित सूचना परिपत्र या अन्य प्रलेख होता है जो एक समामेलित संस्ता की पर्ति भूतियों का क्रिये कर या अभिधान करने एतु जनता से प्रस्ताव आमंत्रित करता है अर्थात प्रेविवरन जनता को सार्वजनी कमपनी की पर्ति भूति क्रिये करने के लिए दिया जाने वाला आमंत्रण है पर्ष्ण 31 प्रेविवरन निर्गमन में कौन सी बातों का उलेख होता है और इसका उद्दे से क्या होता है उत्तर प्रेविवरन में सामानेत कमपनी का इधि जाता है उंस निर्गमन एह तु एक सार्वर जिनीक कमपनी प्रहर विब्रण का निर्गमन करती है प्रशन मत-tis अंसो के लिए आवेधन क्या है उत्तर प्रहर विब्रण के आदार पर जो व्यक्ति कम्पनी के अंस खरीदना चाहते हैं वे निर्धारित आवेदन पत्र भरकर आवश्यक निर्धारित राशी के साथ कम्पनी के बेंग में जमा कराते हैं प्रस्न तेटीस आवेदन पत्र के साथ जो राशी जमा कराई जाती है उसे क्या कहते हैं उत्तर उसे आ 42 के अनुशार आवेदन परतेक परति भूति के अंकित मुले का कम से कम पांच परतिसत प्राप्त करना आवश्य कहे या हुए धनराशी जो सेबी दुआरा कानुन बना कर इस समंद में निर्धारित की जाए तदानुशार अंस आवेदन राशी अंस के निर्धमन मुले के 25 परतिसत से कम नहीं होनी चाहिए प्रश्न 35 अंसों का आमटन किसे कहते हैं उत्तर अंसों के आमटन से आसे अंसों का आवेदकों के मद्दे बंटवारा करने से हैं ये कारिय संचालक मंदक द्वारा अधिनियम के विभिन प्रावधानों के तहत किया जाता है एक आवेदक को अंस आवेदकों अंस आवेदित होने के उपरां थीवे अंस धारी बनता है अंस आवंटन से पूर्वे एक सारवजनी कमपनी किन प्रावधाना का पालन करना होता है उत्तर निूनतम अभिदान परति भूति के अभिदान एतु आवेदन प्रापत राशी को जमा रखना तीन निूनतम अभिदान राशी प्रापत करने की अवधी चार इस्टोक अक्षेंज को आवेदन, पांच आवेदन परप्त जारी करना, छे रिष्टार को आवेदन आवंटन रिटन बेजना, साथ अंस परमानपत्र और आठ प्रारंबिक सारवजनिक निर्गमन आदि प्रावधानों को पूर्ण करने के उपरांधी एक सारवजनिक क कमपनी द्वारा अंसों का आवंटन किया जा सकता है, प्रस्न 37, अंसों के आवंटन से पूर्व कमपनी को कितना नियूंतम अविधान प्राप्त होना चाहिए, उत्तर धारा 49, एक के अनुसार कमपनी द्वारा अपनी परती भूतियों का आवंटन तब तक नहीं किया जा स सकता है कि जब तक की परविवरण में वर्नित नियूंतम राज़ी के लिए अविदान प्राप्त नहीं हो जाए। उत्तर धारा चारीश तीन के अनुसार कम्पनी द्वारा जनता से परती भूति की अविदान एतू आविदान से प्राप्त राज़ी को अनुसुचित बेंक में पर्थक से खोले गए खाते में जमा रखना आवश्यक है। पर्षन उन्चारीश अंसों के आवटन से पूर्व कम्पनी द्वारा नियूंतम अविदान राज़ी प्राप्त करने के अवदी क्या है। द्वारा नियूंतम अविदान राज़ी की गणना के लिए अंसों की उन रक्मों को सामिल नहीं किया जाएगा। जो मुद्रा के अत्रिक्त किसी अन्य रूप में दे हो। आवेटन पत्र जारी करना क्या है। उत्तर जिन आवेद को को अंसों का आवेदन किया गया है कम्पनी सची उन आवेदकों को आवेदन पत्र बेजता है। जिन आवेदकों को कोई अंस आवेदन नहीं किये गये हैं तो उन्हें खेद पत्र के साथ उन से प्राप्त आवेदन रासी उचित माध्यम से लोटा दी जाती है। प्रस्ण 42 रजिस्ट्रार को आवंटन रिटन भेजना क्या है। प्रस्ण 43 अंस पर्मान पत्र क्या है उत्तर अंस पर्मान पत्र उसमें निर्दिष्ट अंसों पर किसी सदस्य के आधिकार होने के मूल पर्मान है। ये पर्मान पत्र अंस दाई के स्वामीत वगा पर्थम द्रिष्ट असाक्ष है। सहित स्वामियों में से पर्थम नामित स्वामी को अंस पर्मान पत्र की दी गई सुदूर्पिकी को सुदूर्पिकी मानी जाती है। पर्शन चमारीस परारंबिक सार्वजनिक निर्गमन क्या है। उत्तर अंसों के अविदान ये तु जनता को आमंत्रित करने तु किये गए प्रस्ताव को परारंबिक सार्वजनिक निर्गमन प्रस्ताव का जाता है। प्रश्न 45 अंसों पर मांग क्या है उत्तर आवेदन पत्र के साथ एवं अंस आमंटन पर मांगी गई राशियों के पश्चात यदि अंसों पर देई राशि का कुछ भाग सेस रहता है तो कंपनी इस राशि को किस्तों में वसूल करती है ऐसी परते किस्त अंसों पर याचना मांग कहलाती है अंसों पर मांग कंपनी के अंतर नियमों में दिये गए प्रावदानों के अनुरूप की जाती है प्रश्न 46 किसी कंपनी में यदि अंसों पर मांग के समंद में अंतर नियमों में प्रावदान ने हो तो क्या किया जाएगा उत्तर कंपनी के अंतर नियमन न नए हो या औंतर नियुम में अंसों पर मांग का प्रावधान ने होने कीस्तिती में कंपनी Tierney Am 2013 की Saarne F को प्रावधान लागू होंगे कंपनी하ाद सेद्स्जानीरीस दिन्युम अंसों पर मांग के क्या प्रावधान लागू को सा होँगे 2. किसी मांग की राशी अंसों में अंकित मूले के 25 पर 30 सच से अधिक नहीं होगी 3. अंसदारकों को राशी चुकाने के लिए कम से कम 14 दिन पूर्वर सूथना दी जाएगी 4. एक ही वर्क के सभी अंसों पर मांग की राशी एक समान होनी चाहिए 5. यदि कोई अंसदारी अंसों पर देव मांग की राशी का निर्धारी तिथी तक भुगतान नहीं करता है तो कमपनी बकाया राशी पर भुगतान की देव तिथी से भुगतान की वास्तविक तिथी तक की अवधी पर 10% वार्शी की दर्से ब्याज उसूल कर सकती है कुछ अंसदारियों द्वारा नय मांगी गई राशी को आमंटन या मांग राशी के साथ बेज दिया जाता है जो भविश्य की मांगों से सम्मंदित होती है सार्णी एफ के अनुसार उसका क्या किया जाता है उत्तर येदी कंपनी के अंतर नियमों में वर्नित हो तथा संचालन मंडल उचित समझे तो इस अग्रिम याचना राशी को स्विकार कर सकता है इस अगरिम प्राप्त राशी पर अगरिम अवदी के लिए अधेकतम बारा परतिसत वार्शिक दर्से ब्याज दै होगा धन्यवाद